नमस्कार दोस्तों मेरा नाम है पर्मोठाकुर और आप देख रहे हैं स्मार्ट प्रोड़केफे यूट्यूब चैनल दोस्तो बरसात का मौसम शुरू हो चुका है और ऐसे मौसम में बहुत से लोगों को गुनगुने पानी से या फिर गरम पानी से नहाना अच्छा लगता है तो ऐसे में यदि आप एक best water heater लेना चाहते हैं और confused हैं कि कितने size और कितने power का water heater आपके लिए best होगा एक best water heater लेने से पहले किन-किन important points का ध्यान रखना चाहिए और कौन से ब्रांड का कौन सा model आपकी family की requirement के हिसाब से best होगा तो आज इस वीडियो में आपको इन सभी सवालों के जवाब मिल जाएंगे साथी साथ मैं आपको इन्डिया में मिलने वाले top 5 best water heater for home 2022 के price, power requirement, energy rating, features और warranty के बारे में डेटेल ने बताऊंगा ताकि आपको पूरी जानकारी मिल सके और आप आपने लिए एक best water heater और गीजर सेलेक्ट कर सकें लेकिन यदि चैनल पर नए हैं और मुझको पहली बार देख रहे हैं तो प्लीस ही चैनल को सब्स्राइब कर लें और बेल आइकन दबा दें ऐसी ही इंट्रेस्टिंग वीडियो देखने के लिए शुरू करते हैं इस वीडियो को दोश्तों इलेक्ट्रिक वाटर हीटर या गीजर इनर टैंग हीटिंग अलिमेंट एन और रोड इंसुलेशन मटेरियल थर्मो कपल और आउटर बॉड़ी जैसे इस पेर पार्ट से मिलकर बना होता है और ये जरूत पढ़ने पर हिटिंग एलिमेंट की हेल्प से आपको गरम पानी फ्रोवेट कराता है चलिए सबसे पहले बात करते हैं कि एक बेस्ट वाटर हीटर लेने से पहले आपको किन किन इंपोर्टेंट पॉइंट्स का दिहान रखना चाहिए इसमें सबसे इंपोर्टेंट होता है टाइपस वाटर हीटर दोस्तो इलेक्ट्रिक वाटर हीटर मेंली टू टाइपस के होते हैं इस्टोरेज वाटर हीटर और इंस्टेंट वाटर हीटर तो यदि आपको अपने नहने के लिए एक वाटर हीटर लेना है तो आपको storage water heater लेना चाहिए ये आपको 6 liter, 10 liter, 15 liter और 25 liter size में मिल जाते हैं वहीं यदि आपको अपने kitchen के काम करने के लिए एक water heater लेना है तो आपको instant water heater लेना चाहिए ये आपको 1 liter, 2 liter और 3 liter size में मिल जाते हैं दूसरा important point होता है size of water heater दोस्तो यदि आपकी family में 2 to 3 member हैं तो आपको 15 liter का size वहीं यदि 4 to 5 या इससे जादा हैं तो 25 liter size का water heater आपके लिए best होगा storage water heater में 2000 watt का heating element और instant water heater में 3000 watt का heating element होना चाहिए ताकि आपको fast heating performance मिले दोस्तो water heater के अंदर thermostat, thermal auto cutoff और support for high rising building जैसे safety feature होने चाहिए ताकि safety का कोई issue ना आए साती सात वारंटी जितनी ज्यादा मिले उतना आपके लिए अच्छा होगा minimum 2 year on product और 5 year on inner tank की वारंटी होनी चाहिए तो आपको एक best water heater लेने से पहले इन important points का ध्यान रखना है अब बात कारते हैं अपने main topic top 5 best water heater for home 2022 in India की तो इस list में पात्वे नंबर पे आता है बजाज new सकती new 15 liter water heater model नंबर आप screen पे चेक कर सकते हैं इसका price है 7300 के आसपास दोस्तो इन सभी water heater के price change होते रहते हैं तो exact price के लिए आप link पर जाकर जरूँ check कीजेगा हो सकता है कोई sale ये offer चल रहा हो और ये water heater आपको कम price में मिल जाएं इन सभी water heater के link मैंने वीडियो के description में दे दिये हैं दोस्तों बजाज के इस water heater में आपको 2000 watt का heating element मिल जाता है और इसकी energy rating है 4 star की इसकी water capacity है 15 liter की suitable for 2-3 percent इसमें आपको 10 liter और 25 liter size का water heater भी मिल जाता है वहें इसकी warranty की बात करें तो इसमें आपको 1 year on product, 2 year on heating element और 5 year on inner tank की warranty मिल जाती है दोस्तों इस water heater में आपको copper heating element मिल जाता है और इसके अंदर आपको titanium armor technology मिल जाती है जिसके अंदर इसके inner tank में एक special coating की जाती है जिससे tank में जंग नहीं लगती है और वो लंबे समय तक चलता है ये water heater 8 bar pressure को handle कर लेता है तो यदि आप building में रहते हैं तो इस water heater को use कर सकते हैं इस water heater में आपको child safety mode और thermal auto cutoff जैसे safety feature मिल जाते हैं जिससे safety भी बनी रहती है साथी साथ इस water heater में आपको swill flow technology, multifunctional valve, unique weld free design, magnesium anode rod और temperature control switch जैसे key feature भी मिल जाते हैं तो दोस्तो बजाज की तरफ से ये water heater सबसे ज़्यादर बिगने वाले water heater में से एक है और काफी अच्छा option है आप इसको check कर सकते हैं इस list में चौथे नमबर पे आता है VEGuard 5 star rated 15 liter storage water heater model number आप इसकी नमबर चेक कर सकते हैं इसका price है 6700 के आसपास दोस्तो वEGuard के इस water heater में आपको 2000 watt का heating element मिल जाता है और इसकी energy rating है 5 star की इसकी water storage capacity है 15 liter की suitable for 2-3% और इसमें आपको 10 liter और 25 liter के size भी मिल जाते हैं वहें इसकी warranty की बात करें तो इसमें आपको 2 year on product, 3 year on heating element और 5 year on inner tank की warranty मिल जाती है दोस्तो वEGuard के इस water heater में आपको ink alloy 800 heating element मिल जाता है जो water heater में सबसे best बाना जाता है और आपको superior heating performance प्रोइड कराता है इस water heater में आपको extra thick sacrificial magnesium anode rod मिल जाती है जो इसके inner tank को जंग लगने से बचाती है और उसकी life को enhance करती है इस water heater में high density puff insulation का use क्या गया है जिससे इस water heater में पानी देड़ तक गरम रहता है साथी साथ ये water heater safety point of view से भी काफी अच्छा है साथी साथ इस water heater में आपको suitable for 8 bar pressure advanced thermostat and thermal cutoff 5-in-1 multifunctional safety valve single well line design tank और temperature control knob जैसे की feature भी मिल जाते है तो दोस्तो वीगाड की तरफ से ये water heater और गी जरेक अच्छा option है आप इसको चेक कर सकते है इस list में 30 से नंबर प्याता है chrometon 5 star rated 25 liter storage water heater model नंबर आप स्क्रीन पर चेक कर सकते हैं इसका price है 7200 के आसपास दोस्तो chrometon के इस water heater में आपको 2000 watt का heating element मिल जाता है और इसकी energy rating है 5 star की इसकी water capacity है 25 liter की suitable for large size family और इसमें आपको 10 liter और 15 liter का size भी मिल जाता है वहें इसकी warranty की बात करें तो इसमें आपको chrometon के इस water heater में आपको powerful copper heating element मिल जाता है जिससे ये पानी काफी जल्दी गरम कर देता है इसमें आपको rust free body मिलती है और heavy duty anode rod की help से inner tank में जंग का खत्रा नहीं रहता जिससे वो लंबे समय तक चलता है इस water heater में आपको advanced 3 level safety मिल जाती है जो इस water heater को electric shock साथी साथ इस water heater में आपको suitable for 8 bar pressure nano polygon technology smart sealed temperature control knob और powder coated metallic body जैसे की feature भी मिल जाते हैं तो दोस्तों powerful copper heating element के साथ chrometon की तरफ से ये water heater एक अच्छा option है आप इसको check कर सकते हैं इस list में दूसरे नमबर पे आता है Hevels 15 liter vertical storage water heater model number आप इसकीन पर चेक कर सकते हैं इसका price है 8300 के आसपास और इसके अधर specification आप अपनी स्कीन पर चेक कर सकते हैं वहीं warranty की बात करें तो Hevels के इस water heater में आपको 2 year on product 4 year on heating element और 7 year on inner tank की warranty मिल जाती है जो इसकी reliability को दरसाती है Hevels के इस water heater में आपको thick steel inner tank मिल जाता है जिसके उपर ferro glass dry powder की coating की जाती है ये coating inner tank को corrosion resistance मनाती है जिसकी वहाँसे ये water heater hard water में भी आपको अच्छी heating performance प्रोइड कराता है इस water heater में आपको heavy duty magnesium anode rod और ink alloy heating element मिल जाते हैं जो इसकी build quality और performance को और भी enhance करते हैं साथी साथ इस water heater में आपको adjustable knob, suitable for high rising building puff insulation, wheel flow technology multifunctional safety valve thermostat and thermal cutoff जैसे key feature भी मिल जाते हैं दोस्तो हैवल्स के इस water heater में आपको सभी जरूरी spare part मिल जाते हैं जो installation के लिए जरूरी होते हैं साथी साथ यदि आप city में रहते हैं तो आपको installation के लिए कोई भी charge नहीं देना पड़ेगा तो दोस्तो हैवल्स की तरफ से ये water heater एक reliable और अच्छा product है तो आप इस water heater को ले सकते हैं अब बात करते हैं number 1 की लेकिन वहाँ जाने से पहले यदि ये वीडियो आपको informative लगती है तो प्लीज इस वीडियो को प्राइज है 8,500 के आसपास इसके अधर स्पेसिफिकेशन आप अपनी स्कीन पर चेक कर सकते हैं वहीं वारंटी की बात करें तो इस water heater में आपको 2-year comprehensive, 3-year on heating element और 7-year on inner tank की वारंटी मिल जाती है दोस्तो ऐयो स्मित के water heater में आपको heavy gauge alloy steel inner tank मिल जाता है जिसके उपर blue diamond glass landing coating की जाती है जिससे इसका inner tank काफी मजबूत हो जाता है इस water heater में आपको long lasting anard rod मिल जाती है जो normal anard rod के मुकावले दोगुना चलती है और अगेन इसके inner tank की life को enhance करती है इस water heater में आपको glass coated ink alloy heating element मिल जाता है जिसकी build quality काफी अच्छी है और ये water heater आपको लंबे समय तक अच्छी heating performance देता रहेगा साथी साथ EOSmith के इस water heater में आपको temperature control knob power and heating indicator thermal cutout and safety valve premium design और longer warranty जैसे key feature भी मिल जाते हैं दोश्को EOSmith का ये water heater इंडिया में सबसे ज़्यादा विकने वाले water heater में से एक है और इसका customer feedback काफी अच्छा है तो ये water heater एक best option है जो आपको अच्छी heating performance देगा और लंबे समय तक चलेगा आप इस water heater को ले सकते हैं तो दोस्तो ये थी detail top 5 best water heater for home 2022 की इस list में 500 ही water heater काफी अच्छे है जिनको आप अपने budget और requirement के हिसाब से select कर सकते हैं वहीं मैं अपने recommendation की बात करूँ तो आप EOSmith और Hevels में से किजी भी एक water heater को ले सकते हैं दोस्तो इस list में कौन सा water heater आपको best लगा हमें comment मिलकर जरू बताइएगा दोस्तो आज की वीडियो बस इतना ही मिलते हैं अगली interesting वीडियो में जब तक के लिए खुश रहें स्वस्त रहें नमस्कार